नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। हाल के दिनों में अहमदाबाद के कुछ अखबारों में अजीबोगरीब सुर्खियाँ छपी। Muslim shrine renamed by Hindu followers in Ahmedabad, trustees announce hunger strike. Controversy erupts over Pirana shrine. इन अखबारों में ये बताया गया कि गुजरात के अहमदाबाद के आउटस्कर्ट्स में पीर इमाम शाह बावा के एक मुस्लिम श्राइन का नाम उनके हिंदू फॉलोअर्स ने बदल दिया है। पिराना गांव में स्थित इस धार्मिक स्थल का नाम बदलकर सूफी संत सदगुरु हंसतेज महाराज कर दिया गया है। रिपोर्ट्स में आगे लिखा है कि सूफी संत के डिसेंडेंट्स ने इंटरवेंशन की मांग करते हुए डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को अप्रोच किया है। पीर बाबा के वंशजों ने, उनके डिसेंडेंट्स ने दावा किया है कि इस कदम का उद्देश्य धर्मस्थल या फिर रिलीजियस प्लेस का भगवाकरण करना है। टाइम्स ऑफ इंडिया के रिपोर्ट में लिखा गया, a Muslim trustee of the Imam Shah Bawa Roza Sansthan, the custodian of the Imam Shah Bawa Dargah in Pirana, wrote to the district collector that Hindu trustees had put images and posters of Hindu deities around the mausoleum. TOI ने इस व्यक्ति का नाम सिराजुद्दीन सैयद बताया। कहा, उन्होंने सदियों से हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक रही दरगाह के रिलीजियस कैरेक्टर बरकरार रखने की मांग की है। सैयद ने कहा कि 15वीं शताब्दी के पीर इमाम शाह बावा की एक पेंटिंग में उनके माथे पर बिल्कुल एक तिलक लगा दिया गया है, जैसे हिंदू संत के रूप में पेश करने के लिए। दरअसल सैयद ने 2021 में गुजरात हाईकोर्ट में केस दायर किया था, लेकिन पीर बाबा के हिंदू और मुसलमान डेवोटीज के बीच समझौता होने के बाद उन्होंने इस केस को वापस ले लिया। ऑब्वियसली हिंदू सदस्यों ने ये प्रतिज्ञा तोड़ दी है। पिछले साल एक मुस्लिम संगठन सुन्नी आवामी फोरम ने हाई कोर्ट में एक पीआईएल फाइल की थी। ये अब अदालत में पेंडिंग है। उस मामले का और सुन्नी आवामी फोरम के इंटरवेंशंस पर कई अन्य पुराने अखबारों की रिपोर्ट इंटरनेट में अब हम पढ़ सकते हैं। तो सवाल ये है कि इस दरगाह को मंदिर में तब्दील करने के पीछे की कहानी क्या है?
इस रिलीजियस श्राइन में हिंदू और मुस्लिम दोनों कैसे श्रद्धालु हैं? क्या है दरगाह का इतिहास? इमाम शाह बाबा कौन थे? क्या उन्हें हमेशा इसी नाम से बुलाया जाता था? और आखिरकार ये सदगुरु हंसतेज महाराज कौन हैं? और एक आखिरी सवाल, हम आपको इतिहास के सामान्य मुद्दों के बजाय जो हम ज्यादातर उठाते हैं इस कार्यक्रम में, इस दरगाह के बारे में क्यों बात कर रहे हैं? अंतिम प्रश्न का उत्तर एक पर्सनल डिस्क्लोजर से मिलेगा। मैंने पहली बार पिराना दरगाह का दौरा 25 साल से भी पहले किया था, एग्जैक्टली बोलूं तो नवंबर 1997 में। उस समय मैं गुजरात में बड़ी संख्या में लोगों में डुअल रिलीजियस आइडेंटिटी का अध्ययन कर रहा था। ये दौरा मेरी फील्ड ट्रिप का पार्ट था। उसके बाद मैंने 2012 में 2012 में दरगाह का दौरा किया, जब मैं प्रधानमंत्री Narendra Modi की जीवनी पर शोध कर रहा था। उस वक्त वो पीएम नहीं बने थे, गुजरात के मुख्यमंत्री थे। उसके बाद से मैंने नियमित रूप से दरगाह पर समाचारों और घटनाक्रमों पर नजर रखी, लेकिन कभी जा नहीं पाया हूं। 1997 में दरगाह सिर्फ एक शांतिपूर्ण धार्मिक स्थल था। घुसने के लिए उन दरवाजों से प्रवेश करना पड़ता था जो स्पष्ट रूप से कई सदियों पुराने थे। वहां कुछ भक्त होते थे हमेशा। उनके प्रार्थना करने के तरीके से और उनकी पोशाक से नहीं पता चलता था कि वे हिंदू थे या मुसलमान। 1997 तक बीजेपी ने गुजरात में अपना पॉलिटिकल और इलेक्टोरल डोमिनेंस स्थापित कर जरूर लिया था, लेकिन हिंदुत्व इतना ऑमनीप्रेजेंट नहीं हुआ था। 15 साल बाद जब मैं 2012 में पिराना दरगाह लौटा तो सब कुछ बदल चुका था। पुराने प्राचीन गेट्स स्थायी रूप से बंद कर दिए गए थे। प्रवेश द्वार दूसरी ओर से था और यह एक आधुनिक बिल्डिंग में प्रवेश करता था, जिसे एक हिंदू मंदिर की तरह बनाया या कंस्ट्रक्ट किया गया था। करता धरता सब हिंदू थे और बड़े हॉल में इमाम शाह के तस्वीरें थी, जैसे कि एक टिपिकल हिंदू संत महात्मा की होती है। 2012 तक पिराना दरगाह में एक दो घंटे बिताकर यह स्पष्ट हो गया था कि गुजरात का सोशल फैब्रिक या यूँ समझिए सामाजिक ताना बाना पूरी तरह से नष्ट हो गया था। इन पंद्रह वर्षों में से मैं आपको याद दिला दूँ, दस वर्ष Narendra Modi के मुख्यमंत्री रहते हुए और गुजरात दंगों के बाद के थे।
2011 में Narendra Modi ने प्रधानमंत्री बनने के लिए अपने दावेदारी को लॉन्च किया था। सद्भावना कार्यक्रम की शुरुआत की उन्होंने। आपको याद होगा, एक मुसलमान मौलवी जैसे दिखने वाले ने उन्हें स्कल कैप भेंट किया था। मोदी जी ने उसे लेने से इनकार कर दिया था। देने वाले किसी मस्जिद के मौलाना नहीं थे, पिराना दरगाह के काका थे, यानी कि हेड थे, जिन्हें सीट से हटा दिया गया था। मैंने 2012 में कुछ तस्वीरें ली थी, आइए मैं उनमें से कुछ दिखाता हूं। ये नया प्रमुख प्रवेश द्वार है जिसके बारे में मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया। ये अंदर की मुख्य दरगाह है। टिपिकल मिडेवल आर्किटेक्चर स्टाइल पर ध्यान दें आप। ये दरगाह की एक और तस्वीर है। आंगन में एक कब्र पर ध्यान दें। कुछ और कब्रें, छोटी और बड़ी। सफेद टोपी और पीला गमछा जैसा वस्त्र में एक हिंदू काउंसिल के मेंबर। ये कुछ और अन्य फोटोज हैं। अहमदाबाद से 25 किलोमीटर दूर स्थित दरगाह अभी भी पीराना पंथ के लोगों का स्पिरिचुअल मुख्यालय है, लेकिन संप्रदाय का चरित्र बिल्कुल बदल गया है। इस पंथ के डेवोटीज के रूट्स या ओरिजिन्स कच्छ जिले में थे, जो एक अन्य क्षेत्र था जो धार्मिक पहचान की जो धुंधली रेखाओं के लिए जाना जाता था। लोग खुद को हिंदू कहते थे, लेकिन मृतक को दफना देते थे। इसी तरह से वे खुद को मुसलमान कहते थे, लेकिन मरने वालों का अंतिम संस्कार किया जाता था। उनके प्रार्थना के रिचुअल्स भी हिंदू और इस्लामी शैली का एक तरह से मिश्रण था, लगभग ऐसा जैसे कि कुछ लोगों ने इसे स्वयं डिसाइड कर लिया हो। कहा जाता है इस धार्मिक कबीले की स्थापना लगभग 500 साल पहले इमाम शाह ने की थी। वे कंजर्वेटिव इस्लाम से कॉन्शियसली डेविएट कर गए थे। हम उन्हें सूफी कहते हैं, मतलब इस कैटेगरी के लोगों को, क्योंकि उनके धर्म के प्रैक्टिस और अपने शिष्यों को जो उपदेश दिया करते हैं उसे हिंदू या मुस्लिम नहीं कहा जा सकता। इमाम शाह ने संप्रदाय की स्थापना की और शुरुआत में कच्छ में अंजार तालुक में पटेल समुदाय से फॉलोअर्स को आकर्षित किया। जैसा कि आप जानते हैं, आज भी पटेल हिंदू और मुसलमान दोनों होते हैं।
उन्होंने संप्रदाय का नाम सत्यपंथ रखा और फॉलोअर्स सत्यपंथी बन गए। हिंदू पटेल जाति के लोग इमाम शाह के मुस्लिम फॉलोअर्स सैयदों के साथ इंटीग्रेट हो गए, फुल्ली इंटीग्रेट हो गए। इन लोगों ने एक साथ अपने रिलीजियस ऑर्डर को लोकतांत्रिक आधार पर चलाया और एक गवर्निंग काउंसिल नियुक्त किया जो सारे फैसले किया करते थे। काउंसिल में 10 लोग शामिल थे, सात पटेल और तीन सैयद। इमाम शाह परिषद के प्रमुख थे। उनके मृत्यु के बाद सक्सेसर्स को काका कहा जाता था और उनका चयन दो ढाई दशक पहले तक आपसी परामर्श, म्यूचुअल कंसल्टेशन से किया जाता था। ये 1997 और 2012 के बीच बदल गया। अब लीडरशिप पूरी तरह से हिंदू पटेलों के हाथ में है। गुजरात में एक समय था जब सत्यपंथी कई अन्य समुदायों की तरह हिंदुओं और मुसलमानों से अलग एक छोटे से तीसरे धार्मिक समूह के रूप में एग्जिस्ट करते थे। समय और हिंदुत्व के आगमन के साथ ट्रेडिशंस बदल गई और काका भगवा एजेंडा को बढ़ावा देने लगे। 1997 में पीराना पीर को एक दरगाह के अलावा और कुछ नहीं कहा जाता था, लेकिन 2012 तक कुछ लोगों ने इसे श्री निष्कलंकी नारायण भगवान का मंदिर कहना शुरू कर दिया था। मंदिर के चारों ओर बिखरी हुई कब्रें एक एक करके हिंदू मोटिव से सजने लगे। 1997 में जब मैंने दरगाह का दौरा किया तब भी मैंने भक्तों में सैयदों को पाया। 2012 में उनके नंबर बहुत कम हो गए थे। अब तक कई नई कहानियां रची जा चुकी होंगी। हर जगह की तरह एक नया इतिहास लिखा गया होगा। ये दुखद है, लेकिन इस तरह से भारत की प्लूरलिस्टिक स्पिरिचुअल ट्रेडिशंस को नष्ट किया जा रहा है। जब तक कब्रों को खोदा नहीं जाता और मुख्य मकबरे को प्रोबेबली एक नया मंदिर बनाने के लिए ध्वस्त नहीं किया जाता, जैसा कि कई जगहों पर हो रहा है, अगर मौका मिले तो एक बार पिराना दरगाह पर जाएं। आप चाहें नास्तिक ही ना क्यों हो, परंतु ये हिंदुस्तान की मिली जुली संस्कृति और विरासत का एक प्रतीक जरूर है। मेरा जब कभी अहमदाबाद जाना होगा, पिराना दरगाह अवश्य जाऊंगा। नमस्कार।